नमस्कार, मैं मम्ता जानी BMC News Live में आपका स्वागत करती हूँ आज के हिंदी समाचारों के प्रायोजग है अलहिलाल होस्पिटल एंड मेडिकल सेंटर समाचार विस्तार से NIS प्रदर्शनी बाहंडो फेट्रेश्या 2024 भारत और बाहरीन की साजा विरासत का जस्नम बनाती है New Indian School WLL Kingdom of Bahrain में गुरुवार को 27 जून 2024 को स्कूल परिसर में बाहरीन और भारत प्रदर्शनी पहंडो फेटाश्या का आयोजन किया जिसमें छात्रों की रशनात्त मक्ता, उस्साह और अभिनव विचार दर्शाया गया बाहंडो फेटाश्या ने भारत और बाहरीन की दश्यको पूरानी साजा संस्कृती सम्रुद्धी को प्रदर्शित किया इस जिवन्त कार्यक्रम में केजी के लिए और बारवी कक्षा के छात्रों ने भी भाग लिया और यह एक सांदार सफलता साबित हुई अधियक्स डोक्टर जान एम्टी, थोट्टू मलिम और प्रदर्शनी का उधगाटन किया और स्री चूबी के ओगस्टीन की उपस्थिती ने भी इसे गरीमेट बनाया विभिन पारंपरिक क्रुशी पदतियों के बारे में चात्रों को जागरुत करने के प्रयास के साथ विज्यान विभाग ने आकर्सक तक्नीक, आकर्सक आविशकारों और समोहक अवधरनाओ की प्रदर्शनी प्रस्तूत की चात्रों की गनतिक अभिव्यक्ती को प्रज्वलित करने के अथक प्रयास से प्रेरित प्रदर्शनी की में कई तरह की परियोजनाए, मोडल और विचार मन्थन खेल सामिल थे इसका मुख्य उतेश आंगतुकों को भारत और बाहरिन की सम्रुद गनतिक परमपराओं की जोड से यात्रा पर लेके जाना था इससे उन गुन्यादी तत्वों की गहरी समझ हासिल करने में मदद मिले चिन्हों ने दोनों देशों की संख्यात्मक निव को आकार दिया है प्रदर्शनी के सामाजिक विग्यान खंड ने अंगतुकों को भारत और बाहरिन की साजा सांस्कृतिक विरासत के प्रमान के रूप में खड़े सांदार समारकों के बारे में एक आकर्सक अंतर द्रश्टी प्रदान की इन प्रदर्शनों में दो देशों को जोडने वाले युवा से चले आ रहे वास्तु सिल्प चमतकारों की गहरी समझ और प्रासंता प्रदान की हिंदी, मल्यालम, अर्भी, फ्रेंच और तमिल से युक्त भासा विंग ने अपनी भासाए और सांस्कृतिक विवितिता का जीवन्त प्रदर्शन किया आकर्सक खेलो, मनमोहन रुत्य, प्रदर्शनी और भारत और बाहरी इन दोनों के परंपराय, परिधान, सेलियो और कपडों के प्रदर्शन के माध्यम से प्रदर्शन ने दोनों देशों के बीच साजा किये गए सम्रुद्ध, व्यावहारिक, पहलूओ और सांस्कृतिक विरासत को उजागर किया कला और सिल्प विंग ने नकेवल छात्रों की कलात मकता और शिक्षनिक श्रमता का प्रदर्शन किया बलकि भारत और बाहरिन साम्राज्य के बीच मजबूत सांस्कृतिक और सेक्षनिक सबन्द को भी मजबूत किया लाइव आर्ट सेक्षन की बहुत ही सराहना की गई क्योंकि उन्होंने पहले हाथ से ग्राउन प्रेडिंग किया और अभिनव कला शिक्षा प्रदान की वानिचिय विंग ने विपिन प्रदर्शनों के माध्यम से उपभोक्ता उप उत्तादक सबोंधत किया कॉम्प्यूटर विज्ञान अनुभव और अभिनव कार्य मोडल और ज्ञांज आधारित परियोजनाओ के माध्यम से उन्नत तक्निक का प्रदर्शन किया अंग्रे जी अनुभाग दर्शकों को कल्पना की दुन्या में लेके गए यह कलम की सक्तिशाली भुमी अक्षरों की जादोई दुन्या के साथ घुमता रहा कटपुतली सो इस विंग के मुख्या कर्संग में से एक था सारेरिक शिक्षा विभाग ने विभिन मनोरंजंग गतिविद्यों के माध्यम से खेल और खेल के नियमों के महत्व को प्रदर्शित किया परामर्स विभाग ने विभिन गतिविद्यों और तक्निकी के माध्यम से मानसिक स्वास्थ्य के महत्व को प्रदर्शित किया प्रदर्शनी में सिक्षकों, चात्रों और अभिभावकों के बीच सहीयोग से तयार किये गए कार्यों की प्रदर्शनी की गई चात्रों के प्रयास और जन्मजात प्रदिभा की सब भी ने सराहना की इस आकर्षन दुन्या में आने वाले प्रत्येक अथिति का छात्रों के सराहनिय प्रयास को प्रगट करने वाले आकर्षक प्रदर्शनी से चकित कर दिया प्रिंसिपल स्री के गोपनाथ मेनन ने स्थानदार अभिभाव और सफल सो के लिए स्टाफ और छात्रों को बधाई दी इंडियन स्कुल में लड़कियों के लिए विशेच रूप से एक नया सोचाले ब्लोक बनाने और नये सोचाले ब्लोक के प्रस्ताविक स्थान से मौझूदा सुविधाओं को स्थाडांतरित करने के लिए प्रस्तावित बज्जेट की स्विक्रूति के बाद महत्वपुर्ण बुन्यादी धांचे में सुधार किया जाएगा नया सोचालय ब्लोक रणनीतिक रूप से आरपी ब्लोक और नेताजी ब्लोक के बीच स्थित होगा जिनका लक्षिया उनके दो स्थानोंग पर लगबग 80 सोचालयों की सेवा करना है नये ब्लोक के निर्मान के निर्नै के लिए वर्तमान में प्रास्ताविक साइट पर पोर्ट केबिट के स्थित मोजूदा सुविधाओं को स्थडांतित करना आवश्यक है जिसमें अर्बी और कला और सिल्फ गतिविद्यों के लिए कमरे सामिल है इन सुविधाओं को पूरा ने एड्मिन ब्लोक और नहरु ब्लोक के बीच एक नए स्थान पर स्थरांतिर्थ किया जाएगा ISB के माननिय अध्यक्स एड्वोकेट बुनी मनिल वरुदिस ने इस बात पर जोर दिया कि ये बुन्यादी धांचा गत विकास सामुदाइक परोपकार के माध्यम से संभव हुआ है जो स्कूल से बुन्यादी धांचे में सुधार के पीछे सहयोग प्रयास को रेखांकित करता है नए सोचाले सुविधाओं की आवश्यक्ता को सबवन्धित करने के अलावा EMA रिफा परीसर में वोटरप्रूफिंग कार्यक के लिए वितियस विक्रूती के दूसरे एजन्डे को भी मन्जूरी मिली यह मरमत कार्या जिसकी देख रेक एक अधिकृत सलाहकार द्वारा की जाएगी और जिसकी गैरंटी दस साल की और वरंटी है चत की सतह की अखंडता से समझोता किये बिना अक्षय उर्जा का दोहरो करने के लिए डिजाइन किये गए बेटाल्स प्रकार के सोर पेनल सिस्टम की स्थापना से पहले किया जाता है शुक्रवार 28-2024 को जसन्मल ओडिटोरियम में आयो जित असाधरन आम सभा के दोरान पहला एजन्टा इसा टाउन परिशर में एक सोचाले ब्लोग के निर्मार और नए सोचाले ब्लोग के प्रास्ताविक स्थान से मोजूदा सुईधाओस के सलांतरित करने के लिए अनुमोदन और दूसरा एजन्टा रीपा परिशर में वोटर्प्रूफिंग कारियक के लिए वितिय स्विक्रूति को उपस्थित अभिभाव को और स्कूल अधिकारियों द्वारा सर्वसम्मनित्ति से अनुमोदित किया गया EGM द्वारा बजट अनुमोदन प्राप्त करने के बाद दोनों प्रस्ताव स्कूल के वेबसाइट के माध्यम से खुली निविता के लिए जाएंगे ISB के मानद अथ्यक्स एडवोकेट बिनु मनिल वरुगिस ने मानद सचीव वी राचपंडिति माननिया सहायक सचीव रंजीनी मोहन मानद कर्मकाचारी समीति के सदश्य मिथून मोहन मोहमद नयास उल्लास और प्रिंसिपल वी आर पल्लानी श्वामी बैठक में सामिल एडवोकेट बिनु मलिन वरुगिस ने दोहराया कि सोचाले सुविधाओं का विस्तार स्कूल के लिए लंबे समय से चिंता का विसे रहा है जो समग्र परिसर के माहोल को बहतर बनाने और छात्र कल्यान सुनिस्यत करने के लिए प्रशासन की प्रतिबधता को दर्शाता है ये विकास भारतिय स्कूल परिसरों में बुन्यादी धांचे और सुविधाओं को बढ़ाने की दिसा में एक महत्वपुर्ण कदम है जो सीधे अपने छात्र निकाई और हित धारकों की जरूरतों और आकांक्षाओं को जबाब देता है पवित्र अमरनाथ यात्रा आज यानि की 29 जुन से सुरू हो चुकी है जो 19 अगस्त को समाप्त होगी भारी सुरक्षा के बीच तिर्थ यात्राओं का दूसरा जथा भी जम्मों से रवाना हो गया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने पवित्र अमिरनाथ यात्रा के सुभारंग पर सभी तिर्थ यात्रियों को हार्दिक सुभकामनाई दी है पिये मोदी ने एक्सपर पोस्ट करते हुए लिखा पवित्र अमरनात यात्रा के सुभारंब को पर सभी तिर्थ यात्रियों को मेरी हार्दिक सुभकामना है बाबा बर्फानी के दर्सन और वंदन से चुड़ी यह यात्रा सिव वक्तों में असीम उर्जा का संचार करने वाली होती है उनकी कृपा से सभी स्रद्ध लोग का कल्यान हो यही कामना है जय बाबा बर्फानी नेट यूजी पेपर लीक मामले पर हर दिन एक नईया खुलासा होता रहा है इस मामले के तार अभी राजस्तान के जालावार मेडिकल कोलेस से भी जुड़ गये है पहले बिहार, लातूर, हरिसाबाग, रांची, गोधरा और अभी जालावार में ये जगह पर भी जिनका नेट पेपर लीक मामले से एक एक करके कुछ न कुछ कनेक्शन सामने आ रहा है CBI की टीम ने शुकरवार को जालावार मेडिकल कोलेज के दस चात्रों को गिरफतार कर लिया है इन चात्रों पर डमी केंडिडेट बना कर परिक्सा में देने का आरोप है आगे बढ़ने से पहले हम लेते हैं छोटा सा ब्रेक और मिलते हैं कुछ खास ख़बरों के साथ All your favorite products under one roof in Bahrain from our 14 branches at 27 year old Megamart and Makramart bakery fresh meat and fish fruits and vegetables sweets and snacks ready to eat foods dairy products grocery or consumer goods to have a wonderful shopping experience please visit your nearest Megamart Makramart branch Megamart and Makramart full of goodness yes yes झाल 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 स्वागत करती हूँ एक बाई फिर से BMC News Live में और देखते हैं देश और दुनिया की कुछ खास ख़बरों की और T20 WC 2024 फाइनल T20 WC 2024 में टीम इंडिया और आफरिका दो ही AC टीम है जो अब तक एक भी मेच हारे बिना फाइनल में पहुँची हैं दोनों टीमों के पास टोफी जितने का मोका है इसलिए यह मुकाबला बेस्ट बनाम बेस्ट का है एक बार रोहिस सर्मा की अगवाई में भारतिय टीम पहले से भी ज्यादा फोम में है और मजबूत नजर आ रही है कप्तान रोहिस सर्मा की अगवाई में भारतिय टीम का इस T20 विस्वकप में अजे अभियान जारी रखना और फाइनल तक उसमें सांदार सफर पर क्रिकेट के जगत को एक दिग्यच ने रोहित की जमकर तारीफ की ह रोहिस सर्मा और राहुल द्रविट की जोड़ी आखरी बार मेदान में जी जान जोकने के लिए तयार है जी हाँ, क्रिकेट प्रेमियों को आज के फाइनल मुकाबले के बाद इंटरनेशनल लेवल पर रोहिस सर्मा और राहूल द्रविट की जोड़ी एक साथ पफोर्म करती हुई नजर नहीं आएगी इसके पीछे की वज़़ द्रविट ने आगे कोच पद पर बनने रहने के लिए दिल्चस्पी नहीं दिखाई है वही रोहिस सर्मा ने भी 37 साल के हो गए है एसे में माना ज़रा है कि हिट में सर्मा का यह आखरी टूर्नामेंट हो सकता है इसे में आज के मुकाबले में जब ये दोनों दिखज किलाड़ी मेदान में उत्रेंगे तो सब की इच्छा रहेगी कि वह जीत के साथ ही अपने केरियर का समापन करें मनामा 29 जून मोसम निदेशाले का पूर्वा अनुमान है कि आज रात के बाद गर्म मोसम आम तोर पर ठीक हो जाएगा हवा उत्तर पस्चिम से दूसरी दिशा में 8 से 13 नोट कभी कभी 15 से 20 नोट तक पहुँच जाती है और आज रात 3 से 8 नोट तक परिवर्थन सील हो जाएगी समुत्र किस्थीती 1 से 2 फीट अंदर 3 से 5 फीट दूर तापमान अधिक्तम 45 सेल्सीस, नून्यतम 32 सेल्सीस आधरता अधिक्तम 80 पर्संट, नून्यतम 10 पर्संट इसके साथ आज के समाचार यहीं समाप्त होते हैं मैं ममता आप से विदा लेती हो सब स्वस्त रहिए, मस्त रहिए और WMC News Live के साथ आप सबको सुभरात्री सब बाखेर